बॉझील याही जएजेशनी देवर्ण हेरे सादु महारा यां भीतर कह जा रहें वगंबाला हम तुमारे शवामनी सुनिती को अपने दिवेडर्शनों से धन्य करने lange हैं हमारे दिवेडर्शनों से उनके कस्टों का अंध्यों चलिए दो जय जय शनिदेव सुखिया माई ये दोनों साधु स्वामेनी से मिलने के इच्छोख हैं शमा साधु माराज इस समय बिट्यारानी सुनेती अपने आराध्य भगवान मिश्णु की आराधना में वैस्त हैं आपको प्रतिक्षा करने होगे जय जय शनिदेश मुल्किस्तरी तु हमारी शक्तियों से आपर ही चिताए इसी कारण हमसे प्रतिक्षा का निविदन कर रही है हम अपनी इक्षा से यहां प्रकाट हुए हैं और अपनी इक्षा से तुमारी स्वामेनी सुनिति को अपने दर्शंदे कर धन्य करेंगे जय जय ओम नमो भगवते वासुदेवाई साधु महाराज कौन है आप दोनों और आपका यहांने का उद्देश क्या है जय जय शनिदेव महारानी सुनिती हम तुम्हारे हित्तिम तक है शनिदेव की आज्या पाकर ही हम यहां तुम पर किरपा करने पधारे हैं शनिदेव की आज्या कैसी आज्या यदि तु अपने कश्टों का अंत करने की चुक है तो भगवान विश्नु की अराधना बंद कर और हमारे परम अराध्य परमशक्ति संपन्य शनिदेव की अराधना कर तेरे सारे संकट दूर हो जाएंगे हमारी बात पर चकित वास्तब्द होकर तुम हमारा ही नहीं अपी तु शनिदेव का भी अफमान कर रही हो सुनिती हमें भली भात ज्यात है कि कुछ समय बुल्व तक तुम कंप्ला की पटरानी थी किन्तु अब नहीं जय जय शनिदेव तुम्हारे पती उत्तान पाद ने विद्वन्षक शक्तियों के अधिस्ठा था शनिदेव की उप्यक्षा की जिसका पडिनाम है कि तुम और तुम्हारा पडिवार धयानक संकट और कस्टों से घिर गया है हमें ज्यात है सुनी थी कि तुम अपने पती की प्रिये थी किन्तु तुम्हें ज्यात होते हुए भी उत्तान पाद का दुस्रा विवा करवाकर स्वयम को संकट में धकेल दिया कि जय जय शनी देव शनी देव की उपेक्षा का पडिनाम कि तुम्हारे सर्वनास्ती धुमिका बच देगा इस कारण कि विश्णु भक्ति को त्याक कर और पूर्ण समार्पन के साथ शनी देव की अराधना कर साथू महराज मुझे क्षमा करें मेरी कुल के एकमात्र आर्याथी जग्दिश्वर भगवान विश्णु है उनकी भक्ति को छोड़कर मैं किसी अन्य के आराधना के कल्पना भी नहीं कर सकती मुल्क हिस्त्री तु क्यूं अपने सर्वनाश को अमंत्रित कर रही है शनी देव का क्रोध वह उपेक्षा तेरे सवभाग्य को कलंकित कर देगी तेरे दुर्भागी की काली छाया से तेरा जन्म लेने वाला बालक भी वन्चित नहीं रह पाएगा शनी देव की कुद्रिश्टि के भयंकर प्रखोप से तेरे बालक का भविश्य संकत में पर जाएगा कि यदि इसी छन से तूने शनी देव की अराधना प्रारंभ नहीं की तो संसार की कोई भी शक्ति फिनास से तेली रक्षा नहीं कर पाएगी जय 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 बिट्या रानी बिट्या रानी वो दोनों सादू चमतकारी थे शनीदेव के भगतों का तिरसकार करके तुमने उचित नहीं किया मुझे भगवान विष्णु के ग्रुपा पर पूर्ण विश्वास है मुझे भलिभाती ज्याद है कि शनीदेव मनुवंश के शत्रू है और वे दोनों शनीदेव का प्रोच्छान पाकरी मुझे भ्रहमित करने आये थे और कि हुड़ा इस्वाटी नहीं प्रुम के तो देनीदिवे नव नहीं नव ऊंड़ा इसरे है उत्त है वका पे ग्र师 आज सेनी ध्र वर आमा झालता हाँ ओम शनी देवायनमा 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 मुश पर प्रसन हो. मुश पर कृपा करे, शनी देव. पत्रानी सुरुची कहा है तुम सब ने हमारी बात का उत्तर नहीं दिया कहा है पत्रानी शबा महराज हमें पत्रानी जी की विशय में कुछ भी ग्यात नहीं है अर्थात अर्थात वे कहां गई है इसका हमें ज्यान नहीं है महराज प्रतिहारी आग्या महराज पट्रानी सुरूची कहा गई है अध्यान के पश्चात वे अपने प्रियदासी मुख्री के साथ गई है कि तु कहा मुझे इसका ग्यान नहीं मुझे शमा करे महराज महामंत्री सुदत को शिगर हमारी सेवा में उपस्तित किया जाए जो आग्या महराज Om Shani Devai Namah श्येक आपा के लुग अनुए नमा हमारे आवहान का क्या कारण है चमा स्वामी चमा हम आपके परंपावन दर्शन के अभिलासी थे शनीदेव वो दिन दूर नहीं ढहिए जब सारा संसार हमारे परंपावन दर्शन के लिए एसी प्रकार आवहान करेगा तब भागवत भक्ति के स्थान पर शनी भक्ति का प्रचार प्रसार होगा धन्य धन्य कितना सुन्दर तिन होगा वह शनी देव जब संसार का हर प्रानी भाग्य विधाता शनी देव के चर्णों में शर्नागत हो जाएगा किन्तु श्वामी किन्तु क्या ढ़िया अपनी बात शीक्र कहो दुष्टों स्वामी हम वन भवन में रहने वाली उत्तान पाद की प्रतम पत्नी सुनिती को आपकी अराधना के लिए प्रेरित करने में अज सफल रहे श्वामी olan उस्वामी ओपने कुल के अराध्य कर्या ने के लिए प्रस्तूत नहीं उसकी मति मारी गई उसे हमारे शक्ति का भर्वाह थैं हमने उसके सोभाग्य में अपनी विध्वनसक्ति से दूर्भाद्य का अंतकार च्धा दिया और अभी भी उसे विषणु भाक्ति पर विष्वास है अब उसने आपका तिरशकार औरुपेख्छा की सत्य कहते संकोच, स्वामी तुमनी संकोच कहों ठंड ओ स्वाम hiss kamu विषणु भाक्ति सुनीति के दुष्णाहस ने आपके अपमान का दुष्कर्म भी किया है इद्वशक्षक्तियों से उसे धंडित कर सकते थे किन्तु आपके आज्ञान होने के कारण हम विवस्त थे इसी कारण स्वामी हमने आपका आखवान किया स्वामी वो अभागन सुनिती अपनी दुष्टता के कारण आपके धंड की पात्र बन गई है विश्णू भक्ति में लगे सुनिदे के विश्वास को खंडित करना अब हमारा परमकर्तव्य है इंदोस के पूर्भम अपनी परमरादिका सुरुची के अभान का उत्तर देंग आम श्नी देवयनमा ओम स्वालन के अभान का अरम श्नी पक्तिन? शुरुची शनीदेव तुम्हारे कामना के सवर हम तक पहुच गये हैं कहो किया कामना है तुम्हारी शनी देफ मेरे समान की रक्षा करें शनीदेफ मुझे अपनी सौथ सुनती से भै हो रहा है उसकी मुझसे पूर्व यदि गर्बती होने की सुचना महराज और कपिला की प्रजा तक पहुंच गई तो अनत्थ हो जाएगा शनीदेव वो सब मेरा सर्वदाश कर डालेंगे और मेरी मनों कामनाएं द्वस्त हो जाएंगी मेरी रक्षा करें शनीदेव मेरी रक्षा करें सुरुची कि छनीदेव की भक्तों की मनों कामनाएं कभी अपुर्ण नहीं रहती हाँ मैं इस सत्य से अनभिग्य नहीं हो शनीदेव आप इस संसार के सब से शक्तिशाली देवता हैं आपके प्रहार से देव तानव मानव कोही नहीं बच सकता शनी देव, आपकी विद्वांचग, विनाशक और भ्यानक गुरुदिष्टी संथार का सबसे बढ़ाते ब्यास्त्र है मेरे समान की रक्षा के लिए सुनती पर आप अपनी कुद्रिष्टी का प्योग करे मेरी रक्षा करे शरी देव, यदि आपने मेरी पुका नहीं सुनी, तो मैं यही अपने प्राण आपके चन्नों में थ्याग दूगी मैं अभागन सुनती कि उद्दता के विशे में सुन चुका हूँ सुनची किन्तु तुम निश्चिंत रहो, मैं शीग्रयू से तंडित करूगा मेरा ख्रोथ उसके सु भाग के कोही नहीं, उसके जन्म लेने वाले बालक के सु भाग के को तुर भाग के में बदल देगा तुम्हारा कल्याण हो जय जय शनी देव जय जय शनी देव पट्रानी सुरूची कहा है आप पट्रानी सुरूची कहा है आप पट्रानी सुरूची कहा है आप पट्रानी सुरूची पट्रानी सुरूची महराज महराज पट्राणी सुरूची हमें बीना बताया आप यहां क्यों चलिया को अच्छी निर्जन प्रदेश में क्या कर रही है महराज गसी अफैनी यां माराज मैं सत्य कह रही हूं मुझे ब्रतीत हो रहा है कि कहें पट्रानी कहें कि कोई हमारे युवराज को अपनी तत्र साद्धा से समात करने के एक्छुक है इसी कारण इसी कारण मैं इस गुप छेत्र में विद्वांचक विनाशक और भ्यानक शक्ती के अधिश्थाता शानीदेव की अरादना कर रही थी कि देखा तुमने मेरे उपेक्षा का दुष्परिणाम मैंने तुम्हारे कुल के सुक शान्ति को नश्ट रस्ट कर दिया यह तुमने क्या किया पट्रानी श्रिष्टि के प्रथम दिन से बनुवन श्रिष्टि के पालक जग्तिश्वर भगवान विश्णु का ही अराधक है हमारे कुल में हर देवता का आधर होता है कि तु किस्या ने देवता की अराधना की कल्पना भी नहीं की जा सकती मैं वत्स कन्या हो महाराज हमें वही परंपरा प्रिये है जो हमने अपने माता पिता को करते देखी वत्स राज कन्या सुरूची तुम्हारे माता पिता ने तुम्हारा कन्यादान मुझे कर दिया था कन्यादान से मेरा सभा तो नहीं परवर्दित हो सकती मेरा विश्वास तो नहीं ढूट सकता आपको ग्यात है स्वामी आज मैं कंपिला की पट्रानी और आपकी पत्नी हो तो शनी देव की कृपास से नहीं सत्थी को सुनकर इन्यों तेजित ना हो महाराज देवी सुनिती के प्रस्ताफ को तुम्हें किसी मूले पर स्विकार नहीं करती इदू शनी देव ने मुझे आपसे विवा करने के लिए प्रेरित किया शनी देव